Video disclaimer, this video is only for entertainment purpose, so please don't take seriously. Hello guys, मेरा नाम है मानव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल RC mashup में। गाइज आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक कमाल के मैशअप रिएक्शन को। अगर आपको ये मैशअप रिएक्शन की वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you. तो गाइज आगे की बात हम वीडियो खत्म होने के बाद करते हैं, तो चलिए इस कमाल के मैशअप रिएक्शन की वीडियो की शुरुआत करते हैं। Hope you will enjoy.
जासूसी जहाज उसको बोलो कि जैसी वो घुसा भारत के अंदर, वही राफेल ने ताबड़तोड़ अपना मिसाइल ठोक के उसको बर्बाद कर दिया और लाइव वीडियो बना के दुनिया को दिखा दी कि ये देखो, अगर चाइना ये हरकत करेगा तो चाइना को मिट्टी में मिलना होगा, क्योंकि ये भारत के अंदर घुस रहा था।
वो जगह पे मिट्टी में मिला दिया, जगह पे। हाँ बिल्कुल।
देखो भाई, भारत ने वीडियो बनाई कि ये हम हिट कर रहे हैं चाइना के भाई साहब इस बैलून को जो जासूसी कर रहा था,
हाँ भाई, इंडिया के एरिया में घूम रहा था ना, इंडिया की जासूसी कर रहा था।
ताकि चाइना कल को ये बात ना बोले कि भाई हम लोगों के अपने एरिया में उड़ा था तो भारत ने हमारे अंदर घुस के हमारे बैलून भाई साहब इस जासूसी जहाज को ठोक डाला है।
हाँ बिल्कुल। हाँ पहले उन्होंने
लेकिन भाई भारत ने वीडियो बनाई लाइव कि अगर चाइना वाले कुत्ते की तरह भौंके तो उनके मुंह पे ये चपेट की तरह वीडियो मारेंगे। देखो
सामने वीडियो है यार, ठोका के नहीं ठोका, वो
जानकारी इकट्ठा करने के इरादे से, लेकिन भारत ने
मतलब कि इंफॉर्मेशन।
जासूसी ले रहा था।
इसे बर्दाश्त नहीं किया। जैसे ही भारतीय वायुसेना को इसकी भनक लगी, उन्होंने तुरंत ही राफेल फाइटर जेट्स को मोर्चे पर भेजा।
अच्छा
ओ ये देखो, ये उड़ रहा
और क्या हुआ, चीन का वो बैलून चिथड़े चिथड़े
हाँ, वो
है
हो गया।
तबाह कर दिया, सीधा मिसाइल लगा
चीन सोच रहा था कि वह हमारे अंडमान
वीडियो के साथ,
हाँ
निकोबार द्वीप समूह के पास तैनात
ताकि उसको बताएं हम।
हाँ
नौसैनिक और वायुसेना के ठिकानों की जासूसी कर लेगा, लेकिन उसे क्या पता था कि भारत के राफेल जेट्स उसे मिनटों में हवा में ही उड़ा देंगे।
देखो भाई।
सूत्रों के मुताबिक
राफेल ने ठोका उसको।
हाँ
ये बैलून भारत के रणनीतिक ठिकानों जैसे कि मिसाइल बेस, नेवल बेस और एयर बेस की जानकारी इकट्ठा कर रहा था। लेकिन भारतीय वायुसेना की एक सटीक कार्रवाई ने चीन की इस साजिश का मुंहतोड़ जवाब दिया।
ओए होए होए, भारत ने दिखा दिया कि कोई सुई भी अगर आएगी ना
राफेल की ताकत और उसकी सटीकता ने चीन को एक कड़ा
हाँ
तो भारत से नहीं बच सकता।
संदेश दे दिया है। हमारी हवाई सीमा में घुसने की कोशिश करोगे तो तुम्हारे जासूसी के हर जरिए को हवा में ही खत्म कर दिया जाएगा।
मिट्टी में मिला के छोड़ दिया। ओए
तो देखिए कैसे चीन की इस घुसपैठ को भारत ने सिर्फ एक मिनट में चकनाचूर कर दिया।
देखना आ लगा के
जानिए इस पूरी घटना का सच और देखिए
राफेल का कमाल देखो,
ये है भारत का राफेल।
कैसे राफेल ने आसमान में अपनी ताकत का दम दिखाया।
मिनटों में तबाह।
वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले चीनी जासूसी यंत्र को मार गिराने वाले राफेल फाइटर जेट के लिए वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें। याद रहे, जय हिंद कहना हम सबके लिए गर्व की बात है।
वाह यार, यकीन मानो आज इंडिया की एयरफोर्स इतनी स्ट्रांग हो जाएगी सोचा भी नहीं।
दोस्तों, भारतीय
हाँ ना,
एक सुई भी अंदर घुसेगी पता लग जाएगा।
वायुसेना के सूत्रों से एक बड़ी और चौंकाने वाली खबर सामने आई है, जो सीधे तौर पर चीन की जासूसी गतिविधियों से जुड़ी है।
देख ले।
खबर है कि भारतीय वायुसेना के अत्याधुनिक राफेल फाइटर जेट्स ने एक चीनी जासूसी बैलून को मार गिराया है। यह बैलून भारत के पूर्वी सेक्टर में तकरीबन
ओ
कितना चला के देख, जासूसी कर रहा था इंडिया की।
15 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ान भर रहा था। इसे भारतीय
सारे उड़ा
हाँ
हवाई क्षेत्र में संदिग्ध गतिविधि करते हुए देखा गया और उसी समय वायुसेना ने इसे टारगेट कर नष्ट कर दिया।
मतलब समझे, बड़ा एक किस्म का जहाज ही समझो
यह घटना कुछ
हाँ
उसके पूरे कैमरे सिस्टम ले रहा था।
महीने पहले की बताई जा रही है, लेकिन अब इसके बारे में जानकारी बाहर आई है। इस चीनी जासूसी बैलून को नष्ट करने का यह कदम सुरक्षा के दृष्टिकोण से अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस बैलून को खास तौर पर भारत के संवेदनशील इलाकों में जासूसी के लिए तैनात किया गया था।
दे।
यह बैलून अंडमान और
क्या कर रहा था ये बकचोदी।
हाँ
निकोबार द्वीप समूह के पास भी उड़ता हुआ देखा गया था, जो हिंद महासागर क्षेत्र में स्थित है।
अच्छा
आपको जानकर हैरानी होगी कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में लगभग 836 द्वीप और टापू मौजूद हैं। इस क्षेत्र का सामरिक महत्व काफी अधिक है, क्योंकि यहाँ भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना के कई गुप्त और अति गोपनीय सैन्य ठिकाने स्थित हैं।
भाई साहब, indian navy के गुप्त ठिकाने हैं,
चीन का यह
हाँ
कभी किसके हाथ में आई हुई है, पता लगा रही
बैलून इस पूरे क्षेत्र में लगातार चक्कर लगा रहा था।
हाँ
मुझे।
ऐसा माना जा रहा है कि यह बैलून भारतीय सैन्य ठिकानों की निगरानी कर रहा था और उनकी लोकेशन,
हाँ
हाँ, ताकि भाई उनके हमला करना आसान हो,
तैनाती और गतिविधियों की जानकारी इकट्ठा कर रहा था।
हाँ
लेकिन भारत के क्या खबर
चीन के लिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की रणनीतिक
पर खबर करना
ये है भारत की शक्ति।
स्थिति अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह क्षेत्र हिंद महासागर और दक्षिण पूर्व एशिया के बीच एक प्रमुख नौवहन मार्ग पर स्थित है।
नजदीक तो कोई जाए।
चीन इस क्षेत्र की निगरानी करके भारतीय सेना की तैयारियों और उसकी गुप्त रणनीतियों की जानकारी हासिल करने का प्रयास कर रहा था। ये चीनी जासूसी यंत्र अगर अपने कार्य
हाँ कि इंडिया क्या कुछ कर रहा है।
वही तो
में सफल हो जाता तो आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि ये भारत के लिए कितना खतरनाक होता। लेकिन शुक्र है राफेल फाइटर जेट का, जिसमें 15 किलोमीटर ऊपर उड्डी डीएच रहे इस यंत्र को वक्त रहते मार गिराया।
देखो यार।
दोस्तों, ये यंत्र
उड़ा के
हाँ
की तरह के खतरे पैदा कर सकता है। आइए इसके बारे में मैं आपको समझाता हूँ, वीडियो को गौर से देखिएगा। सबसे पहला, सैन्य ठिकानों की लोकेशन का पता लगाना। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भारतीय सेना के कई गुप्त सैन्य बेस स्थित हैं। इनमें से कुछ द्वीपों पर भारतीय नौसेना के नेवल बेस हैं, जहां भारत की पनडुब्बियां और युद्धपोत
बिल्कुल है।
बिल्कुल बिल्कुल भाई।
तैनात रहते हैं। इसके अलावा कुछ द्वीपों पर भारतीय सेना के मिसाइल बेस भी हैं, जो लंबी दूरी तक मार करने वाले मिसाइल सिस्टम से लैस हैं।
जिन्हों का टारगेट चाइना है।
यदि यह बैलून लंबे समय तक इस क्षेत्र में उड़ता रहता तो चीन इन सभी ठिकानों की लोकेशन और उनकी
हाँ
देखो
हाँ
गतिविधियों की जानकारी इकट्ठा कर सकता था।
यार, लेकिन भारत से देखो आज किधर था
दूसरा, सैन्य संचार को इंटरसेप्ट करना।
हाँ
इस जासूसी बैलून में संचार इंटरसेप्शन डिवाइस भी लगे होने की संभावना है,
ये देखो ये डिवाइस
हाँ
जिनके माध्यम से यह भारतीय सेना, नौसेना
लगी हुई है।
ये हर चीज नोट कर रहा था।
और वायुसेना के बीच होने वाले संवाद को इंटरसेप्ट कर सकता था।
हाँ
इससे चीन को यह पता चल सकता था कि भारतीय सेनाएं किस तरह का संचार सिस्टम इस्तेमाल कर रही हैं और किस प्रकार की रणनीतियां बनाई जा रही हैं। संचार की जानकारी मिलने से
जासूसी जहाज उसको बोलो कि जैसी वो घुसा भारत के अंदर, वही राफेल ने ताबड़तोड़ अपना मिसाइल ठोक के उसको बर्बाद कर दिया और लाइव वीडियो बना के दुनिया को दिखा दी कि ये देखो, अगर चाइना ये हरकत करेगा तो चाइना को मिट्टी में मिलना होगा, क्योंकि ये भारत के अंदर घुस रहा था।
वो जगह पे मिट्टी में मिला दिया, जगह पे। हाँ बिल्कुल।
देखो भाई, भारत ने वीडियो बनाई कि ये हम हिट कर रहे हैं चाइना के भाई साहब इस बैलून को जो जासूसी कर रहा था,
हाँ भाई, इंडिया के एरिया में घूम रहा था ना, इंडिया की जासूसी कर रहा था।
ताकि चाइना कल को ये बात ना बोले कि भाई हम लोगों के अपने एरिया में उड़ा था तो भारत ने हमारे अंदर घुस के भाई हमारे बैलून भाई साहब एक जासूसी जहाज को ठोक डाला।
हाँ बिल्कुल। हाँ पहले उन्होंने
लेकिन भाई भारत ने वीडियो बनाई लाइव कि अगर चाइना वाले कुत्ते की तरह भौंके तो उनके मुंह पे ये चपेट की तरह वीडियो मारेंगे।
ऐसा सामने वीडियो है यार, ठोका के नहीं ठोका, ऐसा ठोका है कि बंदा बोलता मिट्टी में मिला दिया उन्हें।
देखो अबे भाई, ये भारत का संकेत है पाकिस्तान और चाइना को कि अगर तुमने कदम भी रखा भारत के बॉर्डर पे तो तुम कहीं के नहीं रहोगे। आज तभी तो पाकिस्तानी यहाँ से स्मगलिंग भारत करते हुए डरते हैं, आतंकवाद फैलाते हुए kashmir में डरते हैं कि भाई अगर हमने किया तो भाई गोली सीधा सर पे आएगी।
मक्खी अब तो चाइना और पाकिस्तान की तरफ से मक्खी भी नहीं जाएगी, ये देखेंगे ना अपनी आंखों से, ऐसा हाल राफेल ने जो किया है वो मक्खी भी नहीं भेजेंगे।
ओ भाई साहब, राफेल ऐसा जहाज है ना कि जो फिफ्थ जनरेशन वाले जहाज को भी मिट्टी में मिला दे, बकाया बातें तो दूर ही बात है
वो यार मैंने देखा कि मिनटों में उसे खाक में मिला दिया, जैसे वो था ऐसा मिलाया कि बंदा बोलता है ही नहीं है।
भाई। ये भाई इस टाइम भारत की नेवी इतनी स्ट्रांग हो रही है कि चाइना को डर लगा हुआ है कि भाई साहब नेवी के अंदर हम लोग भारत के आगे फीके पड़े हैं, उनके अड्डे तलाश करता सीक्रेट किधर है।
हाँ हाँ भाई, किधर किधर चीजें इन्होंने रखी है, किधर किधर इन्होंने अड्डे बनाए और किधर हर चीज रखी हुई है।
लेकिन उसकी घुसती भारत ने उसकी ऐसी बजाई है कि भाई साहब चाइना उधर ही बोलता होगा कि भाई ये क्या कर दिया
हाँ वो यार ना बलून नजर आया ना कुछ नजर आया यार। वजह हिफाजत तो करनी पड़ती है ना अपनी चीजों की, जैसे इंडिया कर रहा है और उसके पास हर चीज भी है।
भाई। और भाई साहब मैं कहता हूँ कि भारत अपनी इस धरती माँ को बचाने के लिए अगले के मुंह में हाथ मुंह में डाल के ना भाई हाथ अगले के तो हलक उसका निकाल भी लेगा।
पाकिस्तान की अब जरूरत नहीं है कि ये बात है।
तो भाई साहब आपकी क्या थॉट है जो भारत ने चाइना की इतनी गंदी मार की दुनिया में चाइना को डंका कर दिया। इधर ही।
गाइज आपको यह मैशअप रिएक्शन का वीडियो कैसा लगा अपने थॉट को नीचे वीडियो के कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो thank.